Welcome to smart study academy दोस्तों, और मैं हूं शुभम सर। आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं प्रीवियस ईयर के टॉप टेन वन वर्ड, जो आपके air force, navy, SSC, NDA, CDS, AFCAT, army clerk, DRDO, TET, Delhi police, Bihar police और आपके जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम होते हैं जिनमें इंग्लिश पूछी जाती है, आपके उस एग्जाम में पूछे गए ये क्वेश्चन है। तो आज हम टॉप टेन वन वर्ड के बारे में बात करने वाले हैं। उसमें से एक क्वेश्चन आपकी इस वीडियो में हमने पूछा है, जो आपका लास्ट क्वेश्चन है, जो मैंने आपको पहले कई वीडियो में हमने आप लोग को वन वर्ड बताया है, तो उसमें से मैंने एक क्वेश्चन आप लोगों से इसमें पूछा है, तो उसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में लिखना है, ठीक है। अब हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आप यहाँ पे देख रहे हैं कि हाँ, ये वन वर्ड किस किस एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है, तो आप लोग बढ़िया से इसको तैयार करें। अब हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को। हमारा पहला वन वर्ड क्या है? Soldier who fight on horseback. तो देखिए, वो सोल्जर, वो सिपाही जो घोड़े के हॉर्स बैक मतलब घोड़े की पीठ पर बैठकर फाइट करते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? कैवलरी। क्या कहते हैं? घुड़सवारी करके, घुड़सवार सेना। इनको क्या बोल सकते हैं? घुड़सवार सेना, घुड़सवार सेना, ठीक है। क्लियर हो गया ये आपका। तो soldier who fights on horse back, cavalry. Cavalry मतलब क्या होता है कि घुड़सवार सेना। अब हमारा नेक्स्ट क्या है? Soldier who fight on foot. वो सिपाही जो फुट से मतलब पैरों पे पैदल चलकर लड़ाई करते हैं, तो उन्हें क्या कहते हैं? इन्फेंट्री, मतलब सेना की पैदल टुकड़ी इन्फेंट्री कहलाती है। क्या कहलाती है? इन्फेंट्री, ठीक है। क्लियर हो गया। A place in which birds are kept, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। हमने यहाँ पे I am P लिख दिया है। जहाँ पे पक्षी रखे जाते हैं उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं अवेरी। अवेरी मतलब क्या होता है? पक्षी गृह, पक्षी गृह। तो ये आपका क्लियर होगा, या इसे हम बोल सकते हैं पक्षीशाला, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारा क्या है? नेक्स्ट है हमारा a medical examination of a dead body, मतलब एक मेडिकल एग्जामिनेशन जो होता है, जो मृत शरीर जो होती है उसका जो मेडिकल एग्जामिनेशन है उसे हम क्या कहते हैं? तो हम लोग जानते हैं उसे क्या कहते हैं? पोस्टमार्टम कहते हैं। क्या? पोस्टमार्टम। पोस्टमार्टम मतलब क्या? शव परीक्षण गृह होता है, जहाँ पे जो मृत शरीर होते हैं उसका परीक्षण किया जाता है, तो पोस्टमार्टम कहलाता है, ठीक है। ये आपका क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्या है आपका? A place in which, a place in which bees are kept. तो वो ये वो जगह जहाँ पर क्या मधुमक्खियाँ रखी जाती है, तो उन्हें क्या कहते हैं? अपेरी। क्या कहते हैं? अपेरी मतलब क्या होता है? जहाँ पे मधुमक्खी रखी जाती है। तो आप लोग अपेरी मतलब मधुमक्खी शाला हम बोल सकते हैं, ठीक है, मधुमक्खी, मधुमक्खी शाला हम बोल सकते हैं। लेकिन अवेरी मतलब क्या होता है? पक्षी शाला। तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्या है हमारा? नेक्स्ट हमारा person who always read books, एक व्यक्ति जो हमेशा क्या करता है, किताबें पढ़ा करता है, जो हमेशा किताबों में लगा रहता है दिनों रात, तो उसे, उस आदमी को क्या कहते हैं? उस आदमी को कहते हैं बुक वार्म। बुक वार्म मतलब क्या होता है? किताबी कीड़ा। क्या होता है भैया? किताबी कीड़ा होता है। तो अगर जो आप लोगों को, अगर जो आप लोगों को air force, navy, NDA, CDS, army clerk या आपको किसी भी एग्जाम को क्वालिफाई करना है तो आपको बुक वार्म बनना पड़ेगा, आपको किताबी कीड़ा बनना पड़ेगा भैया, आपको इतना मेहनत करना पड़ेगा। आप जब मेहनत करेंगे तभी आप अपना सिलेक्शन पा सकते हैं। तो अभी मैं आप लोग को बता रहा हूँ, आप लोग के पास अभी टाइम है, आप लोग क्या करें, मेहनत करना स्टार्ट कर दें, आज से ही मेहनत करना स्टार्ट कर दें, क्योंकि जब ही जागो तभी सवेरा होता है, ठीक है। तो अब नेक्स्ट हमारा क्या है? नेक्स्ट है हमारा act of killing one's father. तो ये देखिए, act of killing one's father, अपने पिता की हत्या कर देना, तो पैट्रिसाइड, पैट्रिसाइड मतलब क्या होता है? पितृ हत्या, पितृ हत्या होता है। तो ये क्लियर हो गया, पैट्रिसाइड मतलब होता है पितृहत्या। अब मैं इसको ट्रिक के बताता हूँ। देखिए यहाँ पे आता है फादर, सॉरी फादर नहीं, आप इससे पिता, देखिए फादर मतलब क्या होता है? पिता होता है। और यहाँ पे क्या निकल रहा है? पैट्रिसाइड, पा निकल रहा है। तो आप इसको पा से पी से रिलेट करिए, तो फादर पिता पैट्रिसाइड, पैट्रिसाइड पिता से रिलेट करेंगे तो आपको ये कभी नहीं भूलने वाला है, ठीक है। एक हमने आप लोग को बताया था होमिसाइड, होमिसाइड मतलब क्या होता है? नर हत्या करना, तो होमिसाइड मतलब नर हत्या करना होता है। और ह्यूमन मतलब क्या होता है? नर होता है, तो ह्यूमन को ह्यूमन से हम रिलेट कर देंगे, ये हमारा सही हो जाएगा। एक हमने आप लोग को बताया था सोरीसाइड, क्या बताया था? Soricide, S O double R I मतलब सॉरीसाइड, बहन की हत्या करना। और बहन की स्पेलिंग क्या होती है? सिस्टर, सिस्टर मतलब क्या होता है? बहन। तो यस को हम यस से रिलेट कर देंगे, मतलब बहन की हत्या करना। तो ऐसे हमने आप लोग को पिछले वीडियो में ट्रिक बताया है, तो आप लोग अगर जो नहीं देखे होंगे तो वो आप जाकर देख लीजिए, प्लेलिस्ट में वीडियो पड़े हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्या है? A disease, a disease that cause death, एक रोग जिसका कारण क्या हो सकती है? मृत्यु हो सकती है, तो उसे हम क्या कहेंगे? उसे हम कहेंगे फैटल। फैटल मतलब क्या होगा कि घातक होता है, घातक, फैटल मतलब घातक होता है। तो जो डिजीज है उसका जो कारण डेथ बन सकता है, तो वो डिजीज कैसी होगी? बहुत ही फैटल हो गया, जैसे कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन इस समय चल रहा है, तो फैटल मतलब क्या होता है? घातक होता है। अब नेक्स्ट है हमारा, नेक्स्ट है हमारा क्या? A child born after the death of its father. तो इसमें देखिए एक बच्चा है, चाइल्ड है, जिसके जन्म होने के पहले उसके पिताजी खत्म हो जाते हैं, तो उन्हें क्या कहते हैं? पोस्थमस। पोस्थमस मतलब क्या होता है कि बच्चा पैदा होने से पहले पिता की मृत्यु हो जाना, या पिता की मृत्यु के बाद बच्चा पैदा होना, तो उसे पोस्थमस कहते हैं। तो ये आप लोग याद रखिए। ऐसे है कि अगर जो कोई मतलब न्यूज़पेपर है उसका पब्लिश कब हो रहा है, उस जो न्यूज़ जो पेपर जो कोई प्रकाशक है वो मर गया, उसके बाद न्यूज़पेपर पब्लिश हो रहा है, तो वो भी पोस्थमस ही कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, अब आप लोग से मैं एक बात और बता दूं भैया, आप लोग वीडियो को देखते हैं तो लाइक और कमेंट नहीं करते हैं, तो प्लीज़ यार लाइक और कमेंट जरूर करें और दोस्तों में अपने शेयर भी किया करें। नेक्स्ट है हमारा क्या, a person who has a long experience of experience of any occupation. तो इसमें देखिए एक व्यक्ति है जिसके पास बहुत बड़ा एक्सपीरियंस है, अनुभव है किसी भी ऑक्यूपेशन का, किसी भी व्यापार का, तो उसे क्या कहते हैं, वेटरन। वेटरन मतलब क्या होता है, अनुभवी होता है। क्या होता है, अनुभवी। और ये आपके SSC ten plus two, आपके ये SSC, SSC ten plus two और इसमें C H S L, C H S L तो टेन प्लस टू हो गया, सी जी एल और एयरफोर्स में ये पूछा जा चुका है, आपके तीन एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है। तो इसको आप लोग ध्यान से पढ़ लीजिए। अब हमने आप लोगों से क्या क्वेश्चन पूछा है, ये क्वेश्चन है a place where dog are kept, वह जगह जहाँ पर कुत्ते रहते हैं। तो ये हमने आप लोग को एक वीडियो में बता के रखा है वन वर्ड के, आप लोग अगर जो पढ़े होंगे तो इसका आंसर आप लोगों को पता होगा और आप लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताएं। तो अब आपका ये वन वर्ड जो टॉप टेन थे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इनको अच्छे से याद कर लें या अपने माइंड में दो तीन बार आप देख देखेंगे तो ये आपके माइंड में वैसे ही सेट हो जाएंगे। और आप लोग अब भैया लोग आप लोग वीडियो को शेयर कर लीजिए और जो देख रहे हैं वीडियो कमेंट करें, लाइक करें और शेयर भी करें, ठीक है। और जो हमारे भैया अभी नए हैं, हमारे भाई लोग जो अभी नए हैं वो चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लें कि उनके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों।